हेलो गाइस, वेलकम बैग, आज हम हमारा सेकंड वीडियो अप्लोड कर रहे हैं, हमारे फर्स्ट वीडियो में हमने बेसिक अकाउंटिंग, देफिनिशन, उनके फीचर्स, अकाउंटिंग प्रसेज और ब्रांचिस अफ अकाउंटिंग, ये पढ़ा था, आज हम पढ़ेंग ये बुक कीपिंग, अकाउंटिंग, अकाउंटिंग की डेफिनिशन में हमने पढ़ा था कि अकाउंटिंग क्या है, एक प्रोसेस है, जिसमें हम सारे ट्रांदिक्शन को आइडिंटिफाई, रिकॉर्ड, क्लासिफाई, समराइज और अनलाइस करते हैं, आज हम लोगों न हम लोगों ने जो आइडिंटिफिकेशन, रिकॉर्डिंग और क्लासिफाईंग तक का प्रोसेस था, उसको हमने बुक कीपिंग बोल दिया, ओवरल जो हमारे स्टेप्स थे, उसमें आइडिंटिफाई, रिकॉर्डिंग और क्लासिफाईंग, इन तीन को अगर हम बनाते है तो हमारा बुक कीपिंग होता, तो बुक कीपिंग का मतलब कहा है, बुक कीपिंग इस आ आर्ट ऑफ रिकॉर्डिंग और क्लासिफाईंग बुजिनस ट्रांजिक्शन, हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था, आइक तो पड़े हमने टोटल चार स्टेप्स पड़े, आइड ट्राल बैलेंस ट्रेडिंग फॉफित लॉस अकांट टाउंट टो सब्सक्राइब जब हम इसे पहले हम जब आइंटीफाय करते हैं फञांशल ट्रांडिक्शन्स को यह देखते हैं कि वह मनी टर्म में मेजर हो सकता है या नहीं ठीक है उन्हें रिकॉर्ड करते हैं उन्हें क बनाते हैं तो उसी चीज़ को हम क्या कहते हैं तो बुक कीपिंग क्या होगा इसकी सेकेंड डेफिनेशन सबसे अच्छी है बुक किपिंग इस साइन्स एंड आर्ट ऑफ रिकॉर्डिंग कलेक्ट करेक्ट लिए इन दी बुक्स ऑफ अकाउंट और बुजनिस ट्रांजिक्श क्लासिफाइब को जाता है उसके बात के स्ट्राइब किसमें आते हैं अकाउंटेंग हम मैं कौन सा इसकेंट्री फंक्शन हो गया लिए हिकांट Accountancy होते हैं जिन Rules and regulations पे बुट किपिंग और Accounting काम करते हैं उससे हम बूलता Accountancy आcentric Content है जिसके अन्दर सारे principles सारी टेorkनीक सारे Rules regulation सब कुछ लिखे होते है कि कैसे bookkeeping and Accounting works for example bookkeeping में हमने रूला कि record होता है तो experience in rules पे होता है वो कहां I lied to see моя classify कैसे करते हैं उनके भी कुछ rules है वो कहा mention होंगे again accountancy में accounting में हम क्या कर रहा है summarizing trading account p and l account balance sheet कैसे बनती है क्या rules होते हैं यह भी कहा mention होता है accountancy में तो accountancy क्या हो गया it's an entire body of theory and practice of accounts जो आपको proper knowledge बताती है कि कैसे accounting और bookkeeping work करेंगे इनके difference पर आते हैं क्या identification of transactions measuring the transactions in terms of money recording of transaction in the box of accounts and classifying the transaction posting them into ledger यह चार चीज़ा आती है क्या क्या आता है identification measurements and recording and classification जबकी accounting में क्या क्या आता है summarizing preparation of financial statement analysis and communication यह किस में आता है accounting में primary stage है हमारी bookkeeping bookkeeping कौन से stage primary मतला पहले हमें bookkeeping करनी पड़ेगी then we'll do what accounting accounting हमारी कौन से stage secondary तो जहां bookkeeping end होती है वहां से accounting start होती है bookkeeping आपका क्या है routine job है इसको कोई भी clerical staff कर सकता है जबकि accounting आपका analytical job है जिसमें finalize करना होता है तो इसके लिए हमें senior staff की जरुत होती है objective क्या है bookkeeping का तो object है कि हम लोगोंने सारे systematic records maintain की है in a systematic manner जबकि accounting का object क्या है कि हम लोग company की profitable situation and financial soundness पता कर सके प्लस उसके जो भी related users है उनसे communicate कर सके bookkeeping को तो junior staff पी perform कर सकता है जबकि accounting को senior staff perform करेगा bookkeeping के लिए normal skills की requirement है as in अगर 11-12 पढ़ा हो बच्चा है तो वो easily कर सकता है लेकिन accounting के लिए हमें qualified और ज़्यादा specialized person चाहिए as compared to bookkeeping तो यह तो हमारा था bookkeeping और accounting का difference accounting और accountancy में के difference है accountancy refers the entire body of theory वो तो आपको theoretical rules regulations बताती है जबकि accounting deals with the practice part of accountancy उसी को अगर हम लोग practically करेंगे कि इसको accountancy को तो वो क्या हो जाए का accounting accountancy area of knowledge वो आपको knowledge बताता है where is accounting is the action taken on the basis of knowledge accounting क्या है कि यह जो knowledge आपको accountancy ने बताई है उसका practical implementation accountancy broad term है जबकि accounting broad term नहीं है वो उसका part है तो सबसे पहला accounting आता है उसके record of business transactions business transactions के systematic record को maintain करने के लिए ताकि हमें date wise individually क्या मिल सके सारे transactions मिल सके calculation of profit or loss of the business business को profit होगा या loss suffer कर रहा है जो भी है एक particular period का हमें वो पता लग सके फिर despite financial position of the business business की financial position financial position का मतलब कि जब से business शुरू हुआ तब से लेकर के अब तक businessmen प्रप्राइटर कौन है जिसने business start किया उसके पास कितनी assets है कितनी liabilities है कितना capital है यह सब पता करने के लिए facilities management management को भी अगर financial information की requirement है decision लेना है budgets बनाने है तो उसको accounting की जरुद होती है provides information to the users जो interested parties है कौन-कौन से जैसे bank हो गया shareholders हो गया employees हो गया investors हो गया उनको भी अगर information की जरूत है तो भी इसे लेते है help in making internal firm comparison अगर आपको अपनी firm comparison किसी से करना है तो उसके लिए आप पर पास accounts होनी जरूरी है तब यह पता लगाता हो कि हमारा profit जादा अच्छा है या उनका या हमारी financial position जादा अच्छी है या उनकी यह reasons हैं जिसकी वज़े से हम accounting करते हैं next हमारा है क्या फायदे है advantage of accounting first provide complete and systematic record हमारे पास पूरे साल के हम सारे transactions को oral तो याद कर ही नहीं सकते क्यों करना होता है अगर for example हमें हमारे घर के खर्चे देखने तो घर के खर्चे याद हो सकते हैं क्योंकि number of items number of transactions कम है लेकिन business में daily के basis में हजारो transactions होता है तो सबको date wise check करना possible नहीं है सबको date wise remember करना orally possible नहीं है तो इसलिए accounting करते हैं ताकि उनका proper and systematic record अपने पास रहे provides information about profit and loss accounting से हमें business का profit and loss situation पता लगती है इसलिए जरूरी है provide information regarding the financial position हमें क्या पता लगता है business की financial position कैसी है balance sheet पता लगती है asset liabilities capital की information पता लगती है इसलिए facilitate comparative studies की हगर हम चाहें तो हमारे business को हम दूसरे business से compare कर सकते on the basis of profits and financial positions helps in taking manager decision management को decision लेने में help होती है कि वो past record के basis पे judgment ले सकता है helps in settlement of tax liability जब government को हम tax pay करते हैं तो government हमसे written accounting statements मांगती है तो liability pay करने के लिए ज़रूरी है facilitating in taking loan अगर आप bank से loan लेने चाहते हो तो bank भी आपसे क्या मांगेगा आपका financial statement मांगेगा act as a proof in the court of law अगर हम कोई firm पे case करते हैं claim करते हैं तो उस claim में यह जो statements होते हैं यह evidence support में लगाया चाह सकते हैं helpful in deducting errors and frauds अगर हम लोग जो accounts करते हैं उसको हम check करवा सकते हैं तो उससे पता लग जाता है कि हमारे errors कितने हैं और frauds कितने हैं और उससे minimize कर सकते हैं facilitate sale of business अगर कोई बंदा business बेचना चाता है तो उसको एक purchase consideration amount decide करना पड़ता है कि कितने में business बेचेगा तो वो अराम से अपनी सारी asset liability calculate करके in accounting statements के through क्या कर सकता है selling price calculate कर सकता है यह तो हो गए fire है अब नुकसान क्या है limitation of accounting based on accounting concepts and conventions accounting जो है उनके खुद की basic rules basic principles है basic concept conventions है sorry ठीक है तो उसके वज़े से कई बार क्या होता है जो हम financial statements issue दिखाते हैं वह realistic नहीं होते for example fixed assets are valued at historical cost यह principle है कि हमेशा assets को किस cost पर दिखाया चाहेगा historical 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 मतलब जिस cost को उसको खरीदा था अब अगर हम लोगों ने suppose 5 साल asset को अपने पास रख रखाये example के तौर पर 5 साल पहले मैंने कार खरीदी 5 लाग पे according to the concept according to the principle हमें उस कार को हमेशा 5 लाग पे शो करना है 5 साल बाद भी वही कार मेरी balance sheet में कितनी की दिखा रही है अकाउंट के अंदर आपका personal judgment management का बहुत matter करता है कि हमें for example किसी एक चीज़ को calculate करने के तीन से चार method है और उनसे answers अलग अलग आ रहे हैं कौन सा method यूज में लेरना है management decide करता है जैसे depreciation को calculate करने के बहुत सारे methods होते हैं और है method से answer अलग आता है asset अलग आती है depreciation की value अलग आती है तो अब यह percent to percent condition पता नहीं रगती lack of qualitative information accounts का first feature था कि हम से पुली को record करते हैं जिनको financial term में quantities में major किया रहा सके तो qualities को accounts क्या करता है ignore करता है जबकि important है जैसे workers की loyalty management की efficiency ठीक है employer employee का relation management की goodwill यह सब important है लेकिन इसको आप exact पैसे में convert नहीं कर सकते हमने का workers are loyal कि कितने loyal अब इसको money में कैसे convert करोगे तो इसला accounts इसको record नहीं करता जबकि business के लिए एची important है ठीक है suffer from window dressing कई बार जो businessman है वह अपनी company के position अच्छा बताने के लिए true values में ना दिखा कर window dressing करता है window dressing करता है मतलब profit और loss में hira fairy करता है अगर tax बचाना है तो profit कम कर दिया कि profit कम है तो tax कम pay करना पड़ेगा कई बार asset जादा दिखा देता है ताकि investor हमें पैसा दे दे इससे हम लोग बोलते हैं window dressing नेक्स अन्रियलिस्टिक information अन्रियलिस्टिक information का मतलब क्या होता है accounts में एक और drawback ये भी है कि जितनी भी asset से stock है उनको market value पर नहीं दिखाया जाता जिससे हमें company की market situation पता नहीं चलती हम लोग किस पे आप करते हैं हमेशा cost price पर not suitable for forecasting accounts के अंदर आप फॉकस्टिंग मतलब future के ला accounting नहीं कर सकते हैं identification of financial transactions recording and classifying accounting क्या है whereas accounting is a secondary stage which includes summarizing analysis and communication accountancy क्या है accountancy refers the entire body of theoretical knowledge just on the basis of that book given accounting works ठीक है objectives क्या क्या थे to keep systematic records for calculation the profit and loss condition to ascertain the financial position of the business facilitate management for decision making provides information account information to the users and help in making inter-firm comparison ठीक है advantage similar advantage है again systematic record information about the profit or loss provide information regarding the financial position comparative studies help in taking manager decisions settlement detects liability facilitate in taking loan act as a proof in the court of law in case of any dispute and claim helpful in deducting errors and frauds and facilitate sale of business for calculating the selling price of the business or goodwill limitations क्या थे the accounting is based on concepts and conventions it affects personal judgment based on historical cost lack of correlative information suffer from window dressing unrealistic information and not suitable for the forecasting तो यहां तक का हमने पड़िया है टोटल चैप्टर के आप लोगो अभी तक शॉट नोट्स बनाने हैं ठीक है इनके जो जुड़ी भी प्रॉब्लम्स है वो हम लोग कुमारे लाइफ सेशन में खतम करते हैं मैंने आपके लोग अब्जेक्टिव एक क्वेज रेडी किये तो वो क्वेज सॉल्व करके इनके क्योशन कैसे फ्रेम होते हैं वो हमें बता लग जाएगा तो चैप्टर प्रिपेर हो जाएगा कोई भी इंफोमेशन हो या कोई भी क्वाइरी हो तो आप लोग उसे पूछ ले ना बाकी हम लाइफ सेशन में इसको सॉल्व करेंगे हैं थैंक यू एंड टेक क्यूर